आजकल मार्केट में नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके बहुत सारे होम डेकोर आइटम्स को बनाया जाता है जो काफ़ी एक्सपेंसिव और अट्रैक्टिव भी होते हैं। इन्हें घर पे बनाना बहुत ज़्यादा ईजी है और बहुत कम प्राइस में इन्हें बनाया जा सकता है। Hello everyone, it's Shriya and welcome to my channel. तो आज हम यूज़ करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा फ्री की चीज़, यानी कि वो है चीड़ के फूल, जिसमें कोई भी पैसा नहीं लगने वाला। अगर आप हिल स्टेशन में रहते हैं तो पेड़ के नीचे आपको ऐसे गिरे हुए मिल जाएंगे। और मेरे पास स्प्रे बॉटल थी, यानी मेरे पास जो स्प्रे वाला पेंट होता है गोल्डन कलर का था, वो ख़त्म हो गए थे, तो मैं उन्हें फेंकने वाली थी। तो मैंने सोचा चलो इसके ढक्कन बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, इनको हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये दो ढक्कन मैंने ले लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है क्ले, और क्ले को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद काफ़ी आटे की तरह गूँथने के बाद इसे मैंने बेल भी दिया रोटी की तरह, और जितनी भी मुझे थिन लेयर चाहिए थी इसकी वो मैंने रख ली है। और इस तरीके से मैंने इसे बेलने के बाद रेडी कर लिया है। रेडी करने के बाद इसके बीच में लगाना था मुझे कट, क्योंकि मुझे पूरे के पूरे ढक्कन को अच्छे से कवर करना था। तो यहाँ पे मैंने केयरफुली कट कर लिया है। कट करने के बाद मैंने जो ढक्कन थे ढक्कन पे लगाया फेविकॉल अच्छे से, ताकि ये उस पर स्टिक हो जाए। और उसके बाद अगर आप वैसे भी चाहें वाटर एंड उसकी हेल्प से भी वो उस पर स्टिक हो जाएगा। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे फेविकॉल लगा दिया सेफ्टी के लिए। उसके बाद मैंने दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से कवर कर लिया। कवर करने के बाद मैंने अच्छे से इसमें चिपका दिया, और चिपकाने के बाद मैंने यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन टूल लिया है, मेरी एक पुरानी सी earring जिस पे डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। और मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं इसे ठप्पे की तरीके से यूज़ करूँगी ना तो बहुत ज़्यादा सुंदर इसमें डिज़ाइन आएगा, जो कि वैसे ही हुआ और बहुत ही ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन आ रहा था। इसे प्रेस करना पड़ रहा था, लेकिन उसके बाद ये डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आया था। एज you can see ये कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और मुझे इसके ऊपर पे थोड़ा अलग डिज़ाइन करना था, तो यहाँ पे मैंने ले लिया पेन का ढक्कन, और ढक्कन से राउंड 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 शेप मैंने देना शुरू कर दिया। और उसके बाद जब मैंने ये दे दिया था, मैंने इसमें कोई तरीके का सीक्वेंस नहीं रखा है, बस राउंड शेप देती रही क्योंकि मुझे उभार करना था, जैसे विंटेज लुक होता है ना वो देना था मुझे इनमें, इसीलिए मैंने उभारने वाला डिज़ाइन निकाला इसमें। और सिर्फ उसके बाद होने दिया मैंने अच्छे से ड्राई। तो अब बारी आती है कलर करने के लिए, जिसके लिए मुझे चाहिए था स्काई ब्लू कलर, और उसे बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर और ज़्यादा अमाउंट में व्हाइट कलर को लिया और आपस में अच्छे से इसे ब्लेंड ब्लेंड एंड ब्लेंड किया, और ये प्यारा सा टेम्पटिंग सा ब्लू कलर बन गया है। काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है ये। उसके बाद मैंने अच्छे से इसमें अप्लाई कर लिया है और सारे के सारे जितने भी डाउन अप फिल करना था मैंने फिल किया, और फिल करने के बाद इसे होने दिया ड्राई। और ड्राई होने के बाद मुझे करना था कोन में कलर। उसके लिए मैंने पिंक कलर को लिया। पिंक एंड ब्लू कलर आपस में बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं, इनका लाइट वर्जन बहुत प्यारा लगता है आपस में, इसीलिए पूरी तरीके से मैंने कोन को पिंक कलर कर दिया। और मैंने इसमें एक्रेलिक कलर यूज़ किए हैं। अब मुझे इसे थोड़ा सा विंटेज वाला लुक नहीं होता गोल्डन या फिर सिल्वर कलर लगाना, तो स्पंज की हेल्प से इसके बाहर बाहर पे मैंने इस तरीके से गोल्डन कलर कर दिया, जो बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहा था। ये ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि इसे घर पे बनाया गया है। उसके बाद मैंने जो ढक्कन बनाए हुए हैं बेस के लिए उसमें भी किया, क्योंकि मुझे पुराने लुक में जो दीवारें होती थी, जो दरवाजे होते थे नक्काशी वाले पहले के टाइम पे, वैसा ही लुक चाहिए था। And this is the final product. आप सभी को मेरी ये छोटी सी क्रिएटिविटी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना, वीडियो को लाइक एंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना।